एक साल बाद मां रेणुका और पुत्र परशुराम के अलौकिक और पारंपरिक मिलन के साथ ही शनिवार को अंतर्राष्ट्रीय रेणुका मेले का भव्य आगाज हुआ। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शोभा यात्रा की अगवानी करते हुए मेले का शुभारंभ करने के साथ देवपालकियों को कंधा भी दिया। इसी परंपरा के साथ सात दिन चलने वाले अंतर्राष्ट्रीय रेणुका मेले का आगाज किया गया। मेले में जामूकोटी, कटाह शीतला, मंडलाह और माशू से चार देवता शिरकत कर रहे हैं। देवपालकियों को ददाहू स्थित खेल मैदान में लाया गया। यहाँ से पारंपरिक वाद्य यंत्रों और ढोल नगाड़ों की थाप के बीच रेणुका जी का भव्य शोभा यात्रा भी निकाली गई। कोरोना से बचाव के लिए इस बार रेणुका झील में स्नान से पहले श्रद्धालुओं की थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है।